दोस्तों मार्केट में एनालिसिस के साथ साथ उसका जो अपडेट है वो भी देना Market Delight का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो यहाँ पे आज कोई Technical Analysis प्रॉपरली के ऊपर बात नहीं करेंगे और ये जो स्टॉक है इसके ऊपर ऑलरेडी हम लोग Video बना चुके हैं, इसका फंडामेंटल एंड Technical Analysis, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये वाला जो स्टॉक है यहाँ से अच्छा खासा ब्रेकआउट देने के लिए तैयार में है और ये जो ब्रेकआउट होगा अपना हाई तोड़ सकता है, ये सब हम लोग देखेंगे। और ये जो स्टॉक का नाम है bharti airtel, मैं आप लोग को बताऊंगा कि एक्चुअल में अभी का जो रेंज है उसमें कि, किस हिसाब से आप लोग ट्रेड कर सकते हैं और इसका जो टारगेट है, नेक्स्ट टारगेट देखने के लिए हम लोग को कंप्लीटली एनालिसिस करना पड़ेगा। तो जो जो एनालिसिस का जरूरत है वही मैं आपके सामने लाया हूं और जो चीज़ का अभी जरूरत नहीं है वो मैं स्किप किया हूं। तो पूरा ध्यान से देखिएगा, Video उतना लंबा नहीं होने वाला है और ये जो छोटा सा Video है आप लोग को Technical Analysis में काफ़ी मदद कर सकता है। डाउनलोड कीजिए Dividend Desk आपको और पाइए हर तरफ का डिविडेंड न्यूज आसानी से। तो सबसे पहले जो हम लोग का जो ट्रेंड का एनालिसिस करवा करने के लिए हम लोग को बहुत हेल्प करता है, that is five eight thirteen का जो हम लोग का ग्राफ है। यहाँ पे आप लोग को दिखेगा bharti airtel में बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन हुआ था और उस वही जो कंसोलिडेशन है यहाँ पे काफ़ी शार्प हो गया था, मतलब आप लोग को दिखेगा कि ये पूरा एकदम कंपैक्ट हो गया था। उसके बाद यहाँ पे जो ब्रेकआउट दिया है, in the case of the one day के मैं बात कर रहा हूँ, ये जो ब्रेकआउट आप लोग को काफ़ी लंबा तक और काफ़ी टाइम तक जो कंसोलिडेशन हुआ है उसका रिजल्ट दे सकता है और इसका जो ब्रेकआउट है टुवर्ड्स अप है, ये आप लोग को नज़र में आ जाएगा। अगर मैं वन वीक के ऊपर बात करता हूं तो यहाँ पे जिस हिसाब से आप लोग का कंसोलिडेशन हुआ है, इतना लंबा कंसोलिडेशन का लगभग आप लोग देखोगे तो लगभग मार्च से ये, मार्च एंड से ये इसका कंसोलिडेशन चल रहा है और इसका जो ब्रेकआउट है ये इसका जो हाई को है, हाई जो लगभग 620 के आसपास का है, इसको तो तोड़ेगा ही, उसके साथ साथ और 20% का ऊपर का आप लोग का उछाल दिखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि जितना लंबा कंसोलिडेशन उतना अच्छा इसका जो ब्रेकआउट है हो सकता है। अगर वन वीक के हिसाब से बात करेंगे आप लोग, ये वाला जो कंसोलिडेशन है आप लोग को नियर जो पास्ट है आप लोग को देखने के लिए उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे जब भी इस टाइप का जो करेक्शन होता है और इस टाइप का करेक्शन के बाद यहाँ पे कंसोलिडेशन होता है, थोड़ा सा ऊपर आके यहाँ पे जो कंसोलिडेशन हुआ है इसका जो रिजल्ट आप लोग को मिलने वाला है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये वाला जो ट्रेंड वाला जो कॉन्सेप्ट आप लोग को समझ में आ गया होगा। और वन मंथ में अगर बात किया जाए, ऑलरेडी इसका जो फेज है वो चल ही रहा है और यहाँ से ऑलरेडी यहाँ पे ऊपर की तरफ जो कि बुलिश ट्रेंड उसको सामने नजर आ रहा है। तो वन डे, वन वीक और वन मंथ में जिस हिसाब से मैं आप लोग को बताया, तीनों में अगर सिग्नल मिलता है इसका जो बुलिश ट्रेंड का, आप लोग को काफ़ी अच्छा मुनाफा दे सकते हैं in the case of the short term, right. और जो, जो आप हम लोग का आ, किस हिसाब से रेंज है, और रेंज तो ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, किस हिसाब से टाइम है वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ।
तो यहाँ पे हम लोग अगर फिबोनाची में देखेंगे तो इसका इसका जो अपना जो रिट्रेसमेंट है, थर्ड रिट्रेसमेंट आप लोग बोलते हो, जो आप लोग का थर्ड होम रिट्रेसमेंट वो कंप्लीट कर चुका है। और यहाँ पे जो आप लोग का ब्रेकआउट हुआ है और इसी ब्रेकआउट के साथ साथ यहाँ पे आप लोग को वॉल्यूम भी नजर आ जाएगा। अगर ये मैं बात कर रहा हूँ आप लोग का सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई, अगर इसका बाकी आगे का दो दिन छुट्टी है, फिर नाइनटीन को ये जब मार्केट खुलेगा और इसके ऊपर अगर ग्रीन कैंडल बना के सस्टेन करता है, देन आप लोग का ये जो लेवल है, जैसे आप लोग को बताया सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास का इसका जो हाई है, विद इन थ्री वीक्स ये कंप्लीट करके उसको ऊपर चला जाएगा, राइट। तो इसका जो कंसोलिडेशन है उसके ऊपर जो लगभग इसका जो टारगेट हो सकता है six hundred six hundred twenty two का प्लस, वो आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे जिस हिसाब से काम चल रहा है और एयरटेल में बाकी का हिसाब से, बाकी जिस हिसाब से आप लोग का जियो में आप लोग फॉलो कर रहे हैं या वोडाफोन आइडिया में फॉलो कर रहे हैं, इसका जो टारगेट है फोर डिजिट तक भी हो सकता है in the case of the one year. अगर एक साल का मैं टारगेट बताऊं, इसका वन थाउजेंड तक पहुंच सकता है, इसमें कोई दोहराई की बात नहीं है, राइट। और दूसरा बात है यहाँ पे जो हम लोग का स्टॉकेस्टिक आर एस आई और हाइकेन आशी का जो कॉम्बिनेशन है, यहाँ पे एक छोटा सा आप लोग को गिरावट का नज़र आप लोग को सामने नज़र आ सकता है, लेकिन यहाँ पे ओवरबॉट जोन में अभी तक नहीं गया हुआ है। तो इसका मतलब है कि अभी अगर हम लोग यहाँ पे Buying करते हैं तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, कोई भी रिस्क फैक्टर यहाँ पे सामने नज़र नहीं आ रहा है। और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे अगर निफ्टी के साथ कोरिलेशन की, ये आप लोग का एक बहुत ही ट्रिगर पॉइंट हो सकता है, that is minus minus zero point zero seven, मतलब ना की बराबर है निफ्टी के साथ कोरिलेशन। तो यहाँ पे अगर निफ्टी को देख के अगर आप लोग को ट्रेड करना है तो bharti airtel में कोई काम का उसका है नहीं, निफ्टी किसी तरफ भी जाए bharti airtel को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। अभी के सिचुएशन पे bharti airtel के जो इंफ्रास्ट्रक्चर में यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट है और इसका जो रिजल्ट आ रहा है, और जैसे कि जिस हिसाब से यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट दिखा रहा है कि पाँच से तीन आदमी यहाँ पे एयरटेल यूज कर रहा है, तो उसका जो रिजल्ट है वो आप लोग को सामने नजर आ सकता है। तो आशा करता हूँ कि ये वाला जो छोटा सा Video है bharti airtel का Technical Analysis आप लोग को ब्रेकआउट के बारे में इसमें आप लोग को देना था, इसका जो अपडेट, तो ये आप लोग को पसंद आया होगा। और ये जो Video है इस तरह का अगर आप लोग को Video चाहिए, मैं ये पहली बार मैं ट्राई किया हूँ, और इस टाइप का अगर Video चाहिए, छोटा सा Video ब्रेकआउट का या पूरा completely on the recent market news, तो आप लोग मेरे को बता सकते हो कमेंट सेक्शन में, सो दैट मैं इसी हिसाब से इसी टाइप का Video बनाने के लिए आगे कोशिश करूंगा। तो आज के लिए इतना ही। आशा करता हूं कि ये वाला Video आप लोग को समझ में आया होगा और इसी हिसाब से अगर आप लोग डिसीजन लेते हो देन आई होप कि you will get the very good profit on bharti airtel. Thank you, thank you so much.